नमस्कार दोस्तों, Jaiwal point के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेलवे पास कैसे बनवाएँ, जो हैंडीकैप लोग हैं, विकलांगजन हैं, उनको रेलवे का पास किस तरीके से बनाया जाता है, उसके ऊपर डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। देखिए दोस्तों, ये एक फॉर्म है, अगर आप गूगल पे जा कर के इस तरीके से ये लिखोगे railway concession certificate dot P D F, तो यहाँ से एक पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी। ठीक है, इसको आप देख सकते हैं रेलवे कंसेशन सर्टिफिकेट। इसमें क्या है दोस्तों, यहाँ से एक सर्टिफिकेट इस तरीके का निकल के आएगा। ये हिंदी और इंग्लिश दोनों में आएगा। देखिए ये ऊपर इंग्लिश में है और नीचे हिंदी में है। तो काफ़ी लोग सारे इसमें हिंदी में जानने वाले होंगे, तो इसमें हम बता देते हैं। यहाँ पर आपका फ़ोटो होना चाहिए और उस पर आपके सीएमओ की मोहर लगेगी। ठीक है, इस पर सीएमओ की मोहर लगेगी और फ़ोटो वो होना चाहिए जिस पार्ट में आपकी प्रॉब्लम है। इसके बाद ये फॉर्म आपको भरना है कि यह प्रमाणित किया जाता है कि श्री कुमारी की कुमारी श्री श्रीमती, ठीक है, जो भी आपका नाम है जिसका विवरण नीचे दिया गया है, अस्थि विकृति से दिव्यांग अधरंग व्यक्ति मरीज है जो बिना किसी सहचर की सहायता से यात्री नहीं कर सकता, मानसिक रूप से कमज़ोर व्यक्ति है, यह सहचर के बिना यात्रा नहीं कर सकता, यह पूर्ण दृष्टिहीन है यानी कि ब्लाइंड पर्सन है, या फिर जिसको चलने में दिक्कत है, जो सही तरीके से यात्रा नहीं कर सकता, पूर्ण रूप से स्वर्ण, ठीक है, और वाकहीन जो बिल्कुल बोल नहीं सकता, तो उन लोगों के लिए ये सर्टिफिकेट है। और इसमें जो है आपका पता आएगा, आपके पिता या पति का नाम, आयु आएगी, आपका जो है लिंग आएगा, मेल है या फीमेल है, दिव्यांग किस प्रकार की है, टेम्परेरी है या नॉन टेम्परेरी, स्थायी है अस्थायी, रियायत मांगने वाले व्यक्ति का हस्ताक्षर या अंगूठे का निशान, जिनके दोनों हाथ नहीं है या काम नहीं करते उनके लिए आवश्यक नहीं है। और यहाँ मोहर लगेगी, सरकारी डॉक्टर के हस्ताक्षर होंगे, यहाँ दिनांक और टाइम लिखा जाएगा। ठीक है, और नीचे वही सब चीज़ें लिखी हुई हैं। ये पास जो है यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर लिखा है मानसिक रूप से कमज़ोर व्यक्ति के लिए कि पाँच वर्ष के लिए मान्य होगा ये। ठीक है, यानी कि किसी के कुछ के लिए पाँच वर्ष, और जो पच्चीस व्यक्ति ये आयु है पच्चीस वर्ष से ऊपर व्यक्ति हैं तो पाँच वर्ष, और छब्बीस से पैंतीस के बीच में है तो दस वर्ष, और पैंतीस से ऊपर है तो ये फिर परमानेंट हो जाता है। ठीक है दोस्तों, इसको आप सारा कुछ भर के फॉर्म लगा के इसके साथ आपको अटैच करना है अपना आधार कार्ड, अपना आधार कार्ड इसके साथ अटैच करना है। आधार कार्ड के साथ आपको अपना डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट जो आपका विकलांगता प्रमाण पत्र है वो, ये सारी चीज़ें, और ये आपका फ़ोटो रहेगा इसमें, ये ले जा कर के आपको अपने नज़दीकी डीआरएम ऑफिस जाना है दोस्तों। ठीक है, कहाँ जाना है? डीआरएम ऑफिस। आपको अपने नज़दीकी रेलवे स्टेशन में पता करना होगा जा कर के कि हमारा डीआरएम ऑफिस कहाँ है इस रेलवे स्टेशन का, उस पर जा कर के आपको वहाँ ये सबमिट करना पड़ेगा। और सबमिट करने के बाद फिर वो आपको आगे की प्रक्रिया बताएंगे कि कब वो इसको बना करके देंगे और कितना टाइम लगेगा, किस तरीके से आपके पास ऑनलाइन आएगा या कॉल या मैसेज करेंगे, वो सारी चीज़ें डीआरएम ऑफिस जा कर के आपको पता चल पाएंगी। देखिए इसमें आपको कंसेशन मिलता है, यानी कि छूट मिलती है। आप किसी भी डब्बे में आप जाएँ, जैसे आप मतलब आप थर्ड एसी या स्लीपर में जा रहे हैं तो जो स्लीपर का किराया है, ठीक है दोस्तों, मान लीजिए उसका किराया तीन सौ रुपये है तो इसमें से डिस्काउंट आपको मिलेगा, पूरे पैसे आपको नहीं देने पड़ेंगे, उसमें छूट आपको मिल जाएगी। और जो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट हैं, ब्लाइंड पर्सन है, इनके साथ एक व्यक्ति और जा सकता है, उसको भी कंसेशन मिलेगा। तो इस तरीके से ये चीज़ें होती हैं आपकी, कंसेशन मिलता है इसमें, ठीक है। आप कोई भी टिकट करा उसमें कंसेशन आपको मिलेगा, ठीक है। बाकी आपको इसको विकलांग डब्बे में भी जा सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं है। एक रेलवे के अंदर विकलांग डब्बा है, वहाँ आप इसमें फ्री में यात्रा कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से आप इसको बनवा सकते हैं और बनवाने के बाद आप जा कर के अपना जो जब भी टिकट लें इसको दिखाएं और वहाँ से आपको रियायत जो है यानी कि कंसेशन मिलता है। और कंसेशन आप बताएं जो वो भी देख करके कि आपके साथ दूसरा पर्सन है तो उसको कंसेशन ये जो भी टिकट कलेक्टर हैं, जो टिकट काटने वाले हैं, वो सब चीज़ें रियायत करके आप लोगों को दे देते हैं, ठीक है दोस्तों। और कोई इन्फॉर्मेशन होगी तो इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को बता दिया जाएगा। चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। देखो एक लाइन और लिखी हुई है यहाँ पर, रियायत देने के लिए इस प्रमाण पत्र की फोटो को प्रति भी स्वीकार की जाएगी। मूल प्रमाण पत्र रियायत टिकट की खरीद के समय या यात्रा के दौरान यदि मांगा जाता है तो प्रस्तुत किया जाना आवश्यक है। यानी कि जब आप टिकट कराएंगे तो उस टाइम पर ये जो है आपको देना पड़ेगा, इसको आपको साथ में रखना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। धन्यवाद।